Good evening friends, welcome to our channel Neu Markets. आज एक्सपायरी था Banknifty का। आज के दिन Banknifty ने क्या मूवमेंट दिया ये हम देखेंगे इस वीडियो में और रिव्यू करेंगे हम कल के लिए लेवल्स। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले Banknifty आज 42,900 के करीब ओपन हुआ। उसके बाद पहली तीन कैंडल्स में ही उसने लगभग 400 पॉइंट का मूवमेंट दे दिया। 10 बजे के बाद Banknifty एक 300 पॉइंट की रेंज में ही अप एंड डाउन करता रहा। तो वो जो रेंज फॉर्म हो चुकी थी 300 पॉइंट्स की, उस पे ही हमने आज मेजॉरिटी ऑफ द ट्रेडिंग की। आज का वीडियो थोड़ा ज़्यादा स्पेशल है क्योंकि आज के वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे हमने ट्रेड्स लिए आज के दिन अपने लेवल्स पे। तो as an example for education purpose we will show you how we took the trades today. उसके बाद हम रिव्यू करेंगे लेवल्स कल के लिए। तो अभी हम चलते हैं चार्ट पे to look at the trades that we have for today. तो फ्रेंड्स, आज के ट्रेड हमने मार्क कर लिए हैं चार्ट पे। सबसे पहला जो ट्रेड था वो हमें मिला, हमारा जो रेजिस्टेंस था येस्टरडे का स्विंग हाई जो बना हुआ था वो ब्रेक हुआ और आप देख सकते हैं जो पाइवट था पहली कैंडल से ही बहुत अच्छा ब्रेकडाउन मिला हमें पाइवट से। ये जो मॉर्निंग ट्रेड था ये बहुत फास्ट ट्रेड था। इसमें जो ट्रेड होता है फर्स्ट ट्रेड वो सिर्फ एक मोमेंटम कैप्चर करने के लिए होता है। जनरल ट्रेंड मार्केट का एक बियरिश हो चुका है, तो जैसे ही बियरिश सेटअप बना और पाइवट ने ब्रेकडाउन दिया हमने इसमें एंटर किया। एसएल जो था हमारा डे हाई था और जो इसका टारगेट था वो नेक्स्ट लेवल था जो कि था डिमांड जोन। तो ये ट्रेड बहुत फास्ट मूवमेंट दिया, 400 पॉइंट्स की मूवमेंट बहुत कंटिन्यूअसली इसमें मिल गई हमको। सेकेंड ट्रेड था फ्रेंड्स हमारा, जब ये हमें एक सपोर्ट दिखा 42,500 लेवल पे जो कि पुट साइड का ओपन इंटरेस्ट है। इसका टारगेट ऊपर इधर डिमांड जोन था और इसका एसएल की जो एंट्री कैंडल है इसके नीचे ये जो डोजी दिख रही है, SL is below the doji. इसमें हम लोगों ने जैसे ही ये ग्रीन कैंडल बन के यहाँ पर प्राइस पहुंचा, यहाँ पर ही हमने एग्जिट कर लिया था बिकॉज इतना फास्ट मूवमेंट हो चुका था ऑलरेडी कि 50% ऑफ द टारगेट वो जो मॉर्निंग हाई है उसका रिट्रेसमेंट हो चुका था यहाँ पर। तो यहाँ पर हमने लगभग यहाँ पर इस डोजी पे हमने एग्जिट किया।
तीसरा ट्रेड फ्रेंड्स जो था वो हमारा आप देख सकते हैं कि एक, एक मॉर्निंग स्टार पैटर्न बना था प्रीवियस डे लो पर। इस ट्रेड में हमारा टारगेट क्या था? हमारा टारगेट था कि प्राइस डिमांड जोन तक वापस जाएगा। इस ट्रेड में हमारा एसएल हिट हो गया ये रेड कैंडल से। जैसे हमने ये ये मॉर्निंग स्टार पैटर्न बना, हमने यहाँ पर एंटर किया और ये एसएल जो था वो ये कैंडल के नीचे था। तो जैसे ही आ, हमने एंटर किया उसके बाद प्राइस इमीडिएटली रिवर्स हो गया। तो ये जो रेड कैंडल है इसी में हमारा एसएल हिट हो गया। जैसे हमारा एसएल हिट हुआ हमको वापस एक एंट्री दिखी। अगर आप देख सकते हैं कि जो ये फोर्थ ट्रेड मार्क्ड है ये एक डबल बॉटम बना है प्रीवियस डे लो पे। ऑल्सो ये जो पैटर्न है ये ट्विस्टिंग ट्वीजर है और ये जो ग्रीन कैंडल है ये इंगल्फिंग पैटर्न है। तो ये जो कैंडल है ये again it's a bullish setup. तो हमने इस ट्रेड में ये सेटअप देख के वापस बुलिश एंट्री की और इस बार हमारा टारगेट मीट हुआ डिमांड जोन पे। इस ट्रेड में फ्रेंड्स ये चीज़ एक इंपॉर्टेंट है समझने की कि एसएल छोटा देके बहुत आपको दूसरा ट्रेड में एंटर करने का ऑप्शन मिलता है। अगर सपोज ये कैंडल बहुत बड़ा फॉर्म हो चुका होता और प्राइस एकदम रिवर्सल ले लेता और ये डिमांड जोन पे आ जाता तो बहुत ज़्यादा एसएल हिट हो जाता। तो ऐसे केस में आपको वेट नहीं करना है। जैसे ही आपको एसएल दिख रहा है कि हिट हो रहा है आपको इमीडिएटली उस ट्रेड से निकलना है। जैसे इसी ट्रेड में नेक्स्ट कैंडल में ही हमको री एंट्री मिल गई तो वैसे ही छोटा एसएल देके you can go for bigger profits. तो ये था फोर्थ ट्रेड। फिफ्थ ट्रेड है फ्रेंड्स, ये एक बहुत ब्यूटीफुल इंगल्फिंग पैटर्न फॉर्म हुआ था डिमांड जोन पे। ये जो पैटर्न है यहीं पर ही एक वुल्फी वेव का रिवर्सल भी स्टार्ट हुआ है, which I will draw on the chart and show you after we discuss the trades. तो हमने यहाँ पर ट्रेड नहीं लिया बिकॉज हमें यहाँ पर हमने वेट किया प्राइस का रिट्रेस होने का। तो ये जो वुल्फी वेव का स्टार्ट है और जो टारगेट है वो मैंने ब्लू से मार्क किया है। अभी मैं डायग्राम बना के आपको चार्ट पे I will show you the pattern. तो यहाँ पे नहीं ट्रेड लिया, हमने वेट किया कि प्राइस वापस रीटेस्ट हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ये सर्कल मार्क्ड है ये डिमांड जोन पे एक डबल बॉटम फॉर्म हुआ और वुल्फी वेव का रिवर्सल कंफर्म हुआ। एक इनसाइड कैंडल भी पैटर्न भी फॉर्म हुआ, डबल बॉटम भी था। तो ये एक बहुत अच्छा बुलिश सेटअप था। इसका जो एसएल था वो लो ऑफ द कैंडल था, entry candle, and the target was demand zone and Wolfe wave target line. तो ये इसका हाई लेवल का टारगेट था वुल्फी वेव का।
इन बिटवीन अगर आप देखें एक और सेवेंथ ट्रेड भी था जो कि था कि retest of breakout of previous day low. यहाँ पर आप देखें कि प्रीवियस डे लो का ब्रेकआउट हुआ, तो यहाँ पर उसके बाद वापस प्राइस ने रीटेस्ट किया। This is the time when you will enter, you will not enter first breakout में, आपको वेट करना है कि प्राइस रीट्रेस हो। जब प्राइस रीटेस्ट किया वापस प्रीवियस डे लो पे, तो ये ऑल यहाँ पर एक और एंट्री बनी जो कि टारगेट डिमांड जोन का था। जो एट्थ ट्रेड था फ्रेंड्स वो था रिवर्सल फ्रॉम डिमांड जोन। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वुल्फी का टारगेट भी था और दूसरा यहाँ पर डबल डोजी फॉर्म हुई। इसका जो एसएल रहता है वो डिमांड जोन के ऊपर वाला है, high of doji, and target is previous day low. तो ये हमारा आज का एट्थ ट्रेड था। तो फ्रेंड्स जैसे मैंने आपको बोला ये जो ट्रेड है इसका हम एक और वीडियो पार्ट टू अभी अपलोड करेंगे जिसमें हम लोग आपको दिखाएँगे कि हमने कैसे ये लेवल्स पे ट्रेडिंग की है, so that you can understand how to enter the trade, when to exit and how to take your SL and targets. तो friends before we review the levels for tomorrow, ये है वुल्फी वेव पैटर्न जो मैं आपको एक्सप्लेन कर रही थी ट्रेड नंबर फाइव के में। पर इसमें आप देखिए कि ये जो वुल्फी वेव है, ये जो प्राइस है हैज़ हाई प्रोबेबिलिटी कि ये पॉइंट नंबर फाइव से रिवर्सल हो। तो ये जो पैटर्न बना है, ये जो ट्रायंगल्स है ना, high and low gets compressed in a triangle in a Wolfe wave pattern. तो इसके अंदर यहाँ से जो पॉइंट नंबर फाइव है यहाँ से रिवर्सल का चांस रहता है, जिसका टारगेट टी वन जो आज मीट हो गया और दूसरा टारगेट है T two which is an open target right now. तो यहाँ पर ही हमने आज एग्जिट किया था, आपको जैसे मैंने अभी ट्रेड्स में एक्सप्लेन किया। So friends, this is the Wolfe wave pattern that was formed today in the chart of BankNifty. अभी हम रिव्यू करते हैं लेवल्स फॉर tomorrow. फ्राइडे के सेशन के लिए हमने लेवल्स अपने मार्क कर लिए हैं। हमारा वीकली सपोर्ट 42,211 पे है, हमारा डिमांड जोन है जो कि 42,189 से लेके 42,278 के बीच में है। Previous day close, previous day high and previous day low, ये तीन लेवल्स मार्क कर लिए हैं चार्ट में अकॉर्डिंग टू टुडेज लेवल्स। उसके बाद है हमारा 42,500 पे पुट साइड का open interest, pivot is at 42,525. We have a resistance at 42,754 and call side का open interest is at 43,000. तो फ्रेंड्स कल के लिए अगर मार्केट इसी रेंज में ओपन होता है तब हम देखेंगे कि प्राइस डिमांड जोन के आसपास कैसा रिएक्ट कर रहा है और वीकली सपोर्ट। तो यहाँ पे तीन बहुत सपोर्ट लेवल्स हैं, previous day low, demand zone और वीकली सपोर्ट। तो अगर प्राइस यहाँ पर कोई भी ऐसा एक सेटअप बनाता है, बुलिश सेटअप, तो यहाँ पर हम एक बाइंग ट्रेड करेंगे जिसका टारगेट 42,500 तक रहेगा पहला टारगेट। और दूसरा, अगर इसने पाइवट को भी ब्रेक कर लिया तो हमारा दूसरा टारगेट ये रेजिस्टेंस लेवल तक रहेगा। अगर Banknifty कल गैप डाउन ओपन होता है तब हम देखेंगे कि ये प्राइस जब डिमांड जोन के पास आता है तो कैसे रिएक्ट करता है। अगर ये बहुत कंफर्टेबली डिमांड जोन को ब्रेक करके कंसिस्टेंटली इसके नीचे ट्रेड करता है तब हम एक बियरिश सेटअप के लिए जा सकते हैं, because एक जब ये डिमांड जोन ब्रेक होगा तब हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं Banknifty में 200 से 300 पॉइंट का मूवमेंट डाउन साइड के लिए। तो ये तो है अगर ये इस जोन में ओपन होता है। अगर banknifty गैप अप ओपन होता है तो हमें देखना है कि ये रेजिस्टेंस के पास कैसा रिएक्ट कर रहा है। ये रेजिस्टेंस लेवल के आसपास और प्रीवियस डे हाई इस लेवल के आसपास Banknifty ने अगर कोई बियरिश पैटर्न बनाया तो डेफिनेटली एक हम शॉर्ट अपॉर्चुनिटी ढूंढ के इसको शॉर्ट करेंगे जिसका लेवल पाइवट तक रहेगा। तो ये दो ट्रेड्स फ्रेंड्स कल के लिए रहेंगे। कल फ्राइडे है, कल के सेशन के लिए हम लोग क्वांटिटी अपनी कम रखते हैं। प्रीमियम्स की मूवमेंट इतनी फास्ट नहीं होती है Banknifty में फ्राइडे के दिन, इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। इस वीडियो के लिए इतना ही। अभी हम पार्ट टू जो कि रहेगा लाइव ट्रेड्स वो आपको एक्सप्लेन करते हैं अपने पार्ट टू वीडियो में आज के। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.